दोस्तों कैसे हैं आप लोगों का स्वागत है मेरी इस नई वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आप मेसेंजर चलाते हैं और कोई शक्स आपको बार बार मेसेंजर पर मेसेज करता है या बार बार मेसेंजर पर call करता है अगर आपको ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई शक्स मुझे बार बार मेसेज करे मेसेंजर पर या call करे तो कोई tension लेने की जुरूरत नहीं है क्योंकि बड़ी ही आसानी के साथ आप उस शक्स को आप अपने मेसेंजर पर बलग कर सकते हैं इसली तो दोस्तों इस वीडियो में आखिर तक बने रही है दोस्तों वीडियो इस्टर्ट करने से पहले आप से एक छोटी सी दरखास्त है कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राब कर लिजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए दोस्तों वीडियो करता हूँ स्टार्ट तो दोस्तों अगर आप किसी को मेसंजर पर बलक करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने मूबाइल पर मेसंजर एप्लिकेशन को वापन कर लीजिएगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे प्रोफाइल दिखाई दे रहे होंगे आपके मूबाइल पर भी यहाँ देख पा रहे हैं बहुत सारे प्रोफाइल हैं तो आप जिसको भी बलक करना चाहते हैं तो उसके प्रोफाइल के ओपर क्लिक कर लीजिएगा जैसा के मैं एक प्रोफाइल के ओपर क्लिक कर रहा हूँ इस पर और उसके बाद दूस्तो इस पेज पर कुछ नहीं है बस आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक आई बटन है इस आई बटन पर क्लिक कर लेना पड़ेगा यहाँ पर क्लिक करने के बाद दूस्तो यहाँ बहुत सारे अप्शन खुल कर सामने आ गया है यहाँ थोड़ा निचे की तरफ जाना पड़ेगा और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि बिल्कुल निचे ब्लॉक लिखा हुआ है यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर पहले नमबर पर आप देख पा रहे होंगे ब्लोग मेसेज एंड कॉल यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए ब्लोग लिखा हुआ है यहाँ पर किलिक करना पड़ेगा यहाँ पर किलिक करते हैं दोस्तो न तो उसकी call messenger पर आने वाली है और ना उसकी message आने वाली है तो दूसरे number पर आप देख सकते हैं block one facebook अगर आप उस शक् CGI को facebook पर block करना चाहते हैं तो इस पे click कर लीजिएगा इसमें किलिक करने के बद दोस्तों यहां ब्लोग का बटन आया है यहां पर किलिक कर लीजिएगा तो आप जो हैं दोनु जगे से ब्लोग हो चुके हैं ना तो उसकी मेसेज या कॉल जो है मेसेंजर पर आने वाली है और ना फेस्बुक पर आने वाली है तो दोस्तों वीडिय कैसी लगया कमेंट सेक्शन में जाकर जुरूर बताइए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया